Hello dear students, welcome back to organized knowledge channel. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं worksheet नंबर नाइन, जो कि class 6 के लिए है, सब्जेक्ट English रहेगा और ये worksheet आपके लिए फोर्थ अगस्त 2021 के लिए शेड्यूल की गई है। आज की worksheet बच्चों बहुत ही ईजी worksheet है और worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन वो मिल जाए। सो, आज की worksheet में देखिए क्या दिया गया है। We use ए और an when we talk about one person, one animal, one place और वन थिंग। हम ए और एन का यूज़ कब करते हैं? जब हम सिंगुलर नाउन का यूज़ करते हैं, यानी सिंगुलर नाउन के साथ बेटा, सिंगुलर का मतलब एक चीज़, कोई भी एक पर्सन हो, एक एनिमल हो, एक प्लेस हो, एक थिंग हो, तो इनको हम क्या बोलेंगे? इनको हम सिंगुलर नाउन बोलेंगे। तो उनके साथ हम ए और एन का यूज़ करते हैं। अब देखिए राइट ए और एन फॉर ईच पिक्चर। अब एन का यूज़ कहाँ पे करते हैं? जहाँ पे वॉवल साउंड होती है, ए ई आई ओ यू, जहाँ पे ये पांच वॉवल की साउंड होंगी वहाँ पे हम ए एन का यूज़ करेंगे, नहीं तो हम किसका यूज़ करेंगे? कॉन्सोनेंट साउंड जो होती हैं उनके साथ हम ए का यूज़ करते हैं। जैसे नंबर वन दिया गया है अम्ब्रेला, तो हम यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम आपको समझाने के लिए यहाँ पे वॉवल लिख लेते हैं ए ई आई ओ यू। ये वॉवल साउंड जहाँ भी आएंगी वहाँ पर हम एन का यूज़ करेंगे। जैसे एग्जाम्पल दिया गया है, फर्स्ट है अम्ब्रेला, तो अ की साउंड आ रही है तो हमने किसका यूज़ किया? एन का यूज़ किया। सेकंड देखिए बेबी, ये क्या है बच्चों? बेबी, तो ब की साउंड है तो कॉन्सोनेंट साउंड है, तो हमने यहाँ पे किसका यूज़ करेंगे? ए का यूज़ करेंगे। नंबर थर्ड है बनाना, तो ब कॉन्सोनेंट साउंड है तो यहाँ पे हम किसका यूज़ करेंगे? यहाँ पे हम ए का यूज़ करेंगे, अ बनाना, एक बनाना, ठीक है। उसके बाद देखिए एलिफेंट, तो अ की साउंड आ रही है, ए की साउंड आ रही है ना, एलिफेंट, तो यहाँ पे भी हम किसका यूज़ करेंगे? अब हम वॉवल साउंड है तो हम एन का यूज़ करेंगे, एन एलिफेंट। आइसक्रीम, आई, ठीक है, आई की साउंड आ रही है तो यहाँ पे किसका यूज़ करेंगे? एन आइसक्रीम। इसी तरह एरोप्लेन, तो अ की साउंड आ रही है ना, तो इसमें भी हम बच्चों एन का यूज़ करेंगे, एन एरोप्लेन। अब ये देखिए साइकिल, स की साउंड आ रही है तो ये कॉन्सोनेंट साउंड है तो यहाँ पे हम ए का यूज़ करेंगे। उसके बाद देखिए नेक्स्ट ये क्या है? एग है, तो एग अ की साउंड आ रही है तो यहाँ पे हम एन का यूज़ करेंगे। क्लियर है आपको बच्चों? ये कॉन्सेप्ट बिल्कुल अच्छे से क्लियर करना है कि जब भी कॉन्सोनेंट साउंड होती है तभी हम ए का यूज़ करेंगे और वॉवल साउंड के साथ हमेशा हम एन का यूज़ करेंगे। अब ये देखिए पिकॉक, तो प की साउंड कॉन्सोनेंट साउंड है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा अ पिकॉक। तो इस तरह से आपको इसको अपनी जो कॉपी है English की उसमें इसको कर लेना है। नेक्स्ट देखिए सेकंड आपको बी दिया गया है, यहाँ पे बच्चों वीडियो पॉज करके आप अच्छे से इसको लिख लीजिए।
Fill in the blanks with A और एन। यहाँ पर भी आपको ए और एन जो है वो फिल करना है। फर्स्ट दिया गया है my mother is dash teacher, तो टीचर है, ठीक है, तो कॉन्सोनेंट साउंड है, my mother is a teacher. Clear. Next देखिए नंबर सेकंड है Sudha eats dash apple every day. तो सुधा ईट्स एप्पल, तो बेटा इसमें कॉन्सोनेंट साउंड नहीं है, वॉवल साउंड है, तो यहाँ पे हम एन का यूज़ करेंगे। नंबर थ्री है dash umbrella saves us from getting wet. Umbrella हमें किससे बचाता है? गीला होने से। तो अम्ब्रेला, तो यहाँ पे हमने वॉवल साउंड मैंने आपको बताए हैं, उनका ध्यान रखना है। अम्ब्रेला, इसके साथ हम एन का यूज़ करेंगे। Number fourth, I bought dash toy today. ट साउंड है ना, टॉय, तो कॉन्सोनेंट साउंड है, तो हम इसमें ए का यूज़ करेंगे। नंबर फिफ्थ है she has never seen dash igloo. She has never seen igloo, E की साउंड है ना बेटा, इग्लू, तो अब इसमें जो है किसका यूज़ करेंगे हम? इसमें हम एन का यूज़ करेंगे। She has never seen an igloo, उसने कभी भी इग्लू नहीं देखा। इग्लू क्या होता है? जो बर्फ़ के घर बनाते हैं ना, वो उसको इग्लू बोलते हैं। नंबर सिक्स है there is dash owl on the tree. तो इसमें कॉन्सोनेंट, इसमें जो है वॉवल साउंड है ना, आउल, तो इसमें क्या आ जाएगा? There is an owl on the tree. Clear है। नेक्स्ट देखिए नंबर सी है, यहाँ से वीडियो पॉज करके इसको लिख लीजिए। नंबर सी करेंगे फिल विद ए और एन। यहाँ पर भी आपको देखिए एक पूरा पैसेज दिया गया है, इसमें भी आपको ए और एन जो है वो फिल करना है। तो यहाँ पे हम करेंगे on dash sunny day I went to the market. तो यहाँ पे क्या आएगा? On a sunny day I went to the market. Sunny day था, मैं मार्केट गया। I wanted to buy a pair, a pair, ठीक है ना, प की साउंड यानी consonant sound, a pair of socks and a toy, a toy for my little brother. एक टॉय मैंने अपने जो है ब्रदर के लिए खरीदा और एक पेयर सॉक्स मैंने अपने लिए। In the market I met a friend, एक फ्रेंड से मिला। I met a friend, consonant sound है। He was eating ice cream, ice cream के साथ क्या आएगा? एन आएगा, हमने कई पहले भी किया है। He was eating an ice cream. When we were talking it started to rain. जब हम बातें कर रहे थे तो बारिश शुरू हो गई। He went away with his mother while I bought an umbrella from a shop. ठीक है, वो अपनी मम्मी के साथ चला गया, लेकिन मैंने जो है शॉप से क्या खरीदा? आई बॉट एन अम्ब्रेला। तो इसमें वॉवल साउंड है तो अम्ब्रेला में एन आएगा। Umbrella from a shop. I saw some people waiting for a bus. B जो है कॉन्सोनेंट साउंड है।
Waiting for a bus at the bus stop. I went to a tea stall, मैं टी स्टॉल पे गया। I bought a cup of tea and enjoyed the rain. ठीक है, मैंने कप ऑफ टी लिया, एक कप ऑफ टी लिया और रेन का एंजॉय किया। तो जितनी भी सिंगल चीज़ें हैं, सिंगुलर नाउन है, सबके साथ हमने ए और एन का यूज़ किया है, लेकिन वॉवल साउंड के साथ एन आएगा और कॉन्सोनेंट साउंड के साथ ए आएगा। I saw an old man, O consonant sound नहीं है बच्चों, वॉवल साउंड है तो एन आएगा। I saw an old man, he was getting wet. I went to him, वो गीला हो रहा था, मैं उसके पास गया। I gave him my umbrella, he blessed me, मैंने उसे अपना अम्ब्रेला दे दिया और उसने मुझे आशीर्वाद दिया। ठीक है, तो आप बच्चे भी इसी तरह से जो है, जो आपको लगता है किसी को आपकी हेल्प की ज़रूरत है तो आप ज़रूर से किसी की हेल्प ज़रूर किया कीजिए। सो ये थी आपकी आज की worksheet जिसमें हमने ए और एन का यूज़ सीखा। I hope बेटा आपको ये worksheet क्लियर है। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और अगर आप चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। So thanks for watching students, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care, bye bye.